सुनिधि चौहान आज किसी परिचय की मोहताज नहीं है। सुनिधि चौहान एक भारतीय पार्श्व गायिका हैं, जो हिंदी गानों के साथ साथ मराठी, कन्नड़, तेलुगु, तमिल, पंजाबी, बंगाली, असमी, नेपाली और उर्दू में भी पार्श्व गायन करती हैं। सुनिधि चौहान उनकी बेहतरीन गायकी के लिए कई बड़े इनामों से सम्मानित की जा चुकी हैं। सुनिधि ने अपने बॉलीवुड करियर में खुद को एक निर्भीक स्टेज परफॉर्मर के रूप में भी स्थापित किया है। सुनिधि जितना अच्छा गाती हैं, उतनी अच्छी दिखती हैं। वह फैशनिस्टा आइकॉन भी हैं। उन्होंने साल 2013 में एशिया की टॉप 50 सेक्सीएस्ट लेडीज़ में भी अपनी जगह बनाई। पृष्ठभूमि। सुनिधि का जन्म 14 अगस्त उन्नीस सौ तिरासी को दिल्ली में हुआ था। सुनिधि के पिता एक छोटे से गुजराती कलाकार हैं। उनके पिता ने ही उन्हें संगीत सीखने के लिए प्रेरित किया। उनकी एक छोटी बहन भी है, सुनेहा चौहान। पढ़ाई। सुनिधि ने अपनी प्रारंभिक पढ़ाई Blooming Buds Public School Balrampur UP से की है। उसके बाद उन्होंने अपने आगे की पढ़ाई Greenway Public School Dilshad Garden Delhi से की। शादी। सुनिधि चौहान की पहली शादी मात्र अठारह साल की उम्र में कोरियोग्राफर और निर्देशक बॉबी खान से की थी। हालाँकि यह शादी सिर्फ एक साल तक ही टिकी। सुनिधि ने दूसरी शादी 24 अप्रैल 2012 को अपने बचपन के दोस्त और संगीत निर्देशक हितेश सोनी से की। करियर। सुनिधि ने अपने करियर की शुरुआत महज चार वर्ष की उम्र में कर दी थी। सुनिधि ने कई सिंगिंग बेस्ड रियलिटी शोज में हिस्सा लिया, लेकिन नन्ही सुनिधि की ज़िंदगी तब बदली जब टीवी एंकर तबस्सुम ने उनकी गायकी को देखा और सुनिधि के माता पिता को मुंबई आने के लिए कहा। इसके बाद सुनिधि ने मुंबई आकर दूरदर्शन के सिंगिंग बेस्ड रियलिटी शो मेरी आवाज़ सुनो में हिस्सा लिया। सुनिधि ने इस शो को जीतकर लता मंगेशकर ट्रॉफी पर कब्जा किया था। सोलह साल की उम्र में ही सुनिधि को राम गोपाल वर्मा की फिल्म मस्त में रुकी रुकी सी ज़िंदगी गाने को मिला, जो उस समय का सुपरहिट गाना साबित हुआ था। इस गाने के सुनिधि चौदह नॉमिनेशन मिले थे, जिनमें से सुनिधि को दो फिल्म फेयर अवार्ड, एक जी सिने अवार्ड और दो स्टार स्क्रीन अवार्ड मिले। इसके साथ ही सुनिधि को नई संगीत प्रतिभा खोज के तहत आरडी अवार्ड से भी नवाजा गया। सुनिधि ने अब तक के सफ़र में तकरीबन तीन हज़ार से अधिक गाने गाए हैं। इस दौरान सुनिधि ने टेलीविज़न के सिंगिंग बेस्ड रियलिटी शोज़ को भी जज किया, जिसमें Indian Idol five, Indian Idol six में वह बतौर जज नजर आई थी। सुनिधि ने हिंदी के अलावा कई भाषाओं को अपनी आवाज़ दी है। सुनिधि की आवाज़ को हम सभी पसंद करते हैं। यही कारण है कि सुनिधि का गाया हुआ गाना हर फ़ैन के म्यूज़िक लिस्ट में मिल ही जाएगा। लेकिन सुनिधि के सिर्फ गीत ही नहीं, बल्कि उनके डांस मूव्स भी फ़ैन के बीच बहुत मशहूर हैं। सुनिधि अपने डांस के साथ फैंस को भी थिरकने पर मजबूर कर देती हैं।